भूल जाओ चकी और एनाबेल को, आ गई है एक नई नवेली डॉल। आज के जमाने की आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ओवरडोज ले चुकी चार फुटिया रियल लड़की जैसे दिखने वाली छुटकी चुड़ैल, जो अपनी बड़ी बड़ी आंखों से अगर देखे ना भाई साहब, समझ लो कि काम हो जाएगा तुम्हारा। बात करते हैं आगे। वेल हेलो, मेरा नाम है Yogi और हमारी मुलाकात बार बार होगी। सबसे पहले तो एक शिकायत है कि ये मूवी Hindi Dubbed वर्जन में क्यों नहीं रिलीज की। इंडिया में और भी ऑडियंस है जिनको Hindi Dubbed मूवीज देखना पसंद है, वो इस मूवी को देखने जरूर जाते। खैर, मूवी की अगर बात करें तो स्टोरी है एक ऐसी लड़की की जो एक्सीडेंट में अपने माँ बाप को खो देती है, तो उसकी मौसी उसकी गार्डियन बन जाती है जो एक्चुअली Robotics जीनियस है। और क्योंकि उसके खुद के पास ज्यादा टाइम नहीं रहता तो वो जिस प्रोजेक्ट पे काम कर रही थी, यानी मॉडल थ्री जनरेटिव एंड्रॉइड, जिसका शॉर्ट फॉर्म है M3GAN, जो एक डॉल के भेस में एआई जीनियस रोबोट है, उसको एज अ कंपेनियन और टेस्ट प्रोजेक्ट के तौर पर अपनी नीस को दे देती है और उसे कमांड देती है कि उसकी नीस यानी कैडी का ख्याल रखे और किसी भी मुसीबत से उसे बचाए। फिर आगे जो जो होता है वो थोड़ा Horror एंड Thriller स्टाइल में हमें दिखाया गया है विथ सम ह्यूमर टच। मतलब Horror Thriller के साथ साथ थोड़े बहुत कॉमिक एलिमेंट भी है जो बहुत सी जगह बहुत अच्छे से काम करते हैं। मूवी बहुत ज्यादा बड़ी नहीं है, सो ये बोर बिल्कुल भी नहीं करती, बट सवाल बहुत सारे खड़े कर देती है कि ऐसे कैसे एक डॉल को जो 99% ह्यूमन की तरह है उसको इतने जल्दी कैसे बना लिया। एआई इंटेलिजेंस वगैरह ठीक है, बट उसमें ह्यूमन इमोशंस और स्केरी स्टफ कैसे ऐड हुए, इतना कि वो लोगों को सीधा मारते जा रही है। उसको गुस्सा आता है, वो बदला ले सकती है। How? But in negative points को थोड़ा सा बाजू में रखे तो story line wise, acting wise, cinematography wise and music wise ये मूवी आपको जरा भी निराश नहीं करेगी। और अगर आपको लगता है कि M3GAN जो डॉल है वो सीजीआई है, तो ना भाई साहब, it is actually played by real girl character. बस फेस पर एक अलग फेस मास्क था और आंखें सीजीआई थी ताकि उसको एक रियल लाइफ डॉल जैसा लुक मिल सके। और ये बहुत अच्छा डिसीजन भी था क्योंकि अगर एक ह्यूमनॉइड डॉल दिखानी है जो ह्यूमन जैसी ही हरकतें करती है तो ऐसा रोल किसी ह्यूमन नहीं प्ले करना उस कैरेक्टर को भी नेचुरल बना देता है, जिसकी वजह से उसका डांस मोमेंट जो काफी ज्यादा वायरल हो चुका है, उसका जंगल में अजीब तरीके से भागना, हाथ पैरों के मूवमेंट सारे नेचुरल ही लग रहे थे। 12 मिलियन डॉलर में बनी इस फिल्म ने 30 मिलियन की ओपनिंग की, मतलब ओपनिंग में ही अपने बजट का डबल कमा लिया और अब तक ऑलरेडी छप्पन मिलियन डॉलर के ऊपर की कमाई कर ली है, जो इस फिल्म को ऑटोमेटिकली एक सुपरहिट फिल्म बना देती है। बट कमाल की बात यह है कि अगर इसके सिर्फ डे वन का कलेक्शन देखे, डे वन का, तो जहां अवतार टू ने अपने फर्स्ट डे में 11.4 मिलियन कमाए थे, वही M3GAN ने 11.7 मिलियन का बिजनेस किया। यानी फर्स्ट डे कलेक्शन में M3GAN अवतार टू के 0.3 मिलियन आगे चली गई। याद रहे, मैं सिर्फ डे वन के कलेक्शन की बात कर रहा हूं। अवतार टू फिलहाल कहां से कहां पहुंच चुकी है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो मूवी वन टाइम वॉच तो जरूर है और ये आपको आखिर तक सीट से बांधे भी रखेगी। और लास्ट में जिस तरह से मूवी का एंड किया गया है, we can expect the sequel too. ये एक पीजी थर्टीन रेटेड मूवी है जिसमें खून खराबा अच्छा खासा है, बाकी एडल्ट सीन वगैरह नहीं है, तो अगर आप तेरह साल के ऊपर हो तो आराम से अपने फैमिली के साथ इस फिल्म को एंजॉय कर सकते हो। और बहुत ज्यादा Horror वगैरह नहीं है इसमें, बस कुछ एक जगह जंप स्केयर है। और क्योंकि इसमें भूत प्रेत पिशाच वाला भी एलिमेंट नहीं है तो ये मूवी Horror से ज्यादा थ्रिल एंड टेंशन का एहसास कराएगी। मैं दूंगा इस फिल्म को थ्री आउट ऑफ फाइव स्टार्स। और हां, मैं हर वीडियो में स्पॉन्सरशिप नहीं लेता। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।